दोस्तों, क्या आप भी हमेशा के लिए चूहों को बाहर भगाना चाहते हैं? तो चलिए आज मैं इस वीडियो में एक ऐसा पावरफुल होम रेमेडी लेके आई हूँ। इससे फ्रेंड्स आपके घर में तो क्या, घर के बाहर भी चूहे नहीं दिखेंगे, क्योंकि बहुत ही बढ़िया ये होम रेमेडी है और इसको बनाना इतना आसान है कि आप थोड़े से ही टाइम में इसको बना सकते हो, वो भी घर की चीज़ों से। क्योंकि मार्केट वाले जो सामान होते हैं वो हमें कभी कभार मिलते भी नहीं है, टाइम भी लगता है, पैसे भी लगते हैं, तो वो सारी चीज़ें आपकी बचने वाले हैं, पैसे बचने वाले हैं। तो चलिए बिना देर के वीडियो शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि मैं इस तरह के यूजफुल वीडियो लेके आती रहती हूँ, जिससे आपकी रोज़ रोज़ की जो परेशानी होती है वो दूर हो जाए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ देखिए, हमें सबसे पहले इस दवाई को बनाने के लिए चाहिए होगा एक बाउल। बाउल आपको ऐसा लेना है कि जैसे हम खाने पीने की चीज़ों में यूज़ नहीं करती हैं। तो यहाँ देखिए, मैंने एक प्लास्टिक का बाउल लिया है। अब देखिए, मैं इसमें सबसे पहले डालूंगी गेहूं का आटा। तो तीन चम्मच हम इसमें गेहूं का आटा डालेंगे। अगर आपके घर में ज़्यादा चूहे हैं तो और भी ज़्यादा आटा आप ले सकती हैं और इस गेहूं के आटे की जगह आप मैदा भी यहाँ पे ले सकती हैं। अब देखिए, मैंने तीन चम्मच आटा डाल दिया है। अब हम इसमें कुछ ऐसा मिलाएंगे जिससे क्या है कि चूहे इसकी ओर कनेक्ट हो। तो कनेक्ट होने के लिए हमें चाहिए होगा देसी घी। तो देसी घी हम आधा छोटा चम्मच इसमें डाल देंगे, क्योंकि गेहूं का जो फ्लेवर होता है आटे का, वो चूहों को बहुत ज़्यादा पसंद रहता है। साथ ही उसके अंदर हम थोड़ा सा अगर घी मिला दें तो उसका फ्लेवर और ज़्यादा बढ़ जाता है और जिसकी वजह से चूहे इसकी ओर जल्दी से कनेक्ट हो जाते हैं। तो अब हमें देखिए कुछ इसमें ऐसा मिलाना है जिससे क्या है कि चूहे इसको खाकर तुरंत घर छोड़कर बाहर चले जाए। तो यहाँ हम ले रहे हैं लाल तीखी मिर्ची। तो देखिए, आप देख सकते हो आधा छोटा चम्मच यहाँ मैंने लाल मिर्च पाउडर डाला है, जो बहुत ही तेज़ है। अगर आपके पास ज़्यादा तेज़ मिर्ची पाउडर नहीं है तो आप इसमें हरी मिर्ची भी डाल सकते हो, जो एकदम छोटी वाली हरी मिर्ची होती है वो आप कूट के इसमें डाल लीजिए। डालने के बाद इसको हमें थोड़ा मिक्स कर लेना है। मिक्स करने के बाद चलिए हम इसमें कुछ ऐसा और मिलाएंगे जिससे मिर्ची का पावर है वो और ज़्यादा बढ़ जाए। तो इसके लिए हम चुटकी भर लेंगे नींबू का सत, ताकि क्या है कि इसका जो रिएक्शन है वो जल्दी से काम करे। अब देखिए हमें क्या करना है कि इसमें हम डालेंगे चाय पत्ती। तो जो सूखी चाय पत्ती होती है, हम चाय बनाते हैं तो वही पत्ती आपको यहाँ पे एक चम्मच ले लेना है, क्योंकि हमें चूहों को भगाना है। इससे क्या है कि चूहे मरेंगे नहीं, बल्कि आसानी से घर छोड़कर हमेशा के लिए ही बाहर चले जाएंगे। तो ये एक पावरफुल होम रेमेडी है फ्रेंड्स। इससे फ्रेंड्स अगर आपके घर में जितने भी चूहे कहीं पर भी छिपे हो, उनको एक मिनट नहीं लगेगी, सारे चूहे इसको खाकर तुरंत ही घर छोड़कर बाहर चले जाएंगे। अब देखिए हमें क्या करना है कि इसको हमें अच्छे से मिक्स करना है। तो मैंने चम्मच से मिक्स कर लिया है। अब मैं इस चम्मच को निकाल देती हूँ।
तो फ्रेंड्स, वीडियो को पूरा देखना है। कुछ मैं इसमें ऐसी डिटेल भी शेयर कर रही हूँ जिससे क्या है कि आपके घर में आज के बाद चूहे बिल्कुल नहीं आएंगे। तो अब देखिए क्या करना है कि यहाँ मैं इसको मिक्स कर ली हूँ। मिक्स करने के बाद देखिए हमें थोड़ा इसमें पानी डालना है। ध्यान रहे कि यहाँ मैं कैसा यहाँ पे डो बना रही हूँ वैसे ही सेम आपको बनाना है। फ्रेंड्स, आप दुनिया के कौन से कोने से इस वीडियो को देख रहे हो, जहाँ से भी देख रहे हो, उस गांव शहर का नाम ज़रूर से लिखिएगा ताकि मुझे खुशी हो कि मेरी वीडियो कहाँ कहाँ तक पहुँच रही है। यहाँ मैंने देखिए थोड़ा पानी डाल लिया है। अब देखिए हमें इस डो को किस तरह से रखना है। तो आप देख सकते हो मेरे हाथ में देखिए इस तरह का ये बनाना है हमें। जैसे कि हम दाल का बड़ा बनाते हैं तो वैसे ही ये बेटर होना चाहिए। अब देखिए हमें कुछ ऐसा लेना है जिससे क्या है कि चूहों के अभी के टाइम में उनको ज़्यादा पसंद रहता है। जैसे कि हम सब्जी लगाते हैं तो आपने देखा होगा कि भिंडी की जो पत्ते होते हैं और छोटे-छोटे जो पौधे होते हैं उनको वो कट कर देते हैं, क्योंकि उनकी जो स्मेल होती है, उनका जो फ्लेवर होता है वो चूहों को बहुत ज़्यादा पसंद रहता है। तो आपको क्या करना है, इस बेटर को आपको लेना है, जैसे कि हरा पत्ता। यहाँ मैंने देखा एक हरा पत्ता ले लिया है। इसके ऊपर जो भी हमने ये बेटर बनाया है वो सारा हम इसके ऊपर लगा देंगे, ताकि क्या है कि चूहे इसकी स्मेल से इसकी ओर कनेक्ट हो। तो कुछ नया हमें इसके लिए बनाना है ताकि चूहे आसानी से इसको खा लें। तो चलिए अब मैंने यहाँ पे एक हरा पत्ता ले लिया है जो सब्जी का रहता है, जिसे बहुत सारी ऐसी अलग-अलग सब्जियाँ रहती है, हम लगाते भी हैं घर में। तो आप इस तरह का एक पत्ता ले लीजिए। अब देखिए जो भी हमने ये दवाई बनाई है वो सारा हम इसके ऊपर लगा देंगे। थोड़ा बहुत हम छोड़ेंगे, वो हम अलग चीज़ पे यूज़ करेंगे, ताकि क्या है कि चूहे अलग-अलग जगहों से आते हैं तो वो हमें अलग-अलग तरीके से रखना है ताकि चूहे आसानी से इसको खा ले। अब देखिए मैं पूरा इसको अच्छे से लगा देती हूँ। वीडियो को बिल्कुल भी स्किप ना करें फ्रेंड्स, क्योंकि कुछ ऐसे ही मैं यहाँ पे शेयर कर रही हूँ जिससे क्या है कि आपको आसानी होगी चूहे भगाने में। अब देखिए हमने अच्छे से इसको लगा दिया है। चलिए हम कुछ एक और ऐसा लेंगे जिससे क्या है कि चूहों को और ज़्यादा पसंद रहता है। तो यहाँ मैं इसको एक बार के लिए रख देती हूँ साइड में। और अब हम लेंगे एक कोई भी न्यूज़पेपर का टुकड़ा। तो यहाँ देखिए मेरे पास नोटबुक का एक फटा हुआ पेपर है, तो वो मैं यहाँ पे ले लेती हूँ। ये थोड़ा कड़क टाइप का भी है क्योंकि न्यूज़पेपर जो होता है वो नरम होता है तो वो जल्दी से फट जाता है। तो आपको इस तरह का एक पेपर ले लेना है। अब जो भी बचा हुआ डो है वो सारा आप इसके ऊपर लगा दीजिए। फ्रेंड्स, हमारे घर में चूहे क्यों आते हैं? क्योंकि बहुत से ऐसे कमेंट भी आते हैं कि चूहे आखिर आते क्यों हैं, वो बार-बार हमें कितना परेशान करते हैं, उनको हम भगा देते हैं, एक बार के लिए वो चले भी जाते हैं लेकिन वो फिर से आने लगते हैं। और ख़ास तौर पर अभी बहुत ज़्यादा चूहे आ रहे हैं क्योंकि इस टाइम में चूहे का आना जाना लगा रहता है। तो आपको क्या करना है कि जब भी चूहे आए तो आपको बिल्कुल भी वेस्ट जो सामान रहता है, हमारे घर में बहुत सी अनाज की बोरियाँ भी रहती है, बच्चों के बुक्स भी रहते हैं, टेबल वगैरह जो भी रहते हैं, उनको क्या है कि आप एक अलग रूम में रखिए ताकि और चूहे उस रूम में बिल्कुल भी ना घुसे, क्योंकि अगर उनको इस तरह का सामान नहीं दिखेगा तो वो आना बंद हो जाएंगे। और जितना हो सके अपने घर की साफ़ सफाई आप ज़रूर से रखिएगा।
अब देखिए फ्रेंड्स, हमें इसको कैसे कैसे रखना है ताकि चूहे इस दवाई को जल्दी से खा ले और घर छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए ही बाहर चले जाएं। अब देखिए हमें इसको रखना है किचन में, क्योंकि जब भी हम किचन में खाना वाना कर लेते हैं रात के टाइम और सो जाते हैं तो उसके बाद में कतर कतर की आवाज़ आती रहती है और किचन में जो भी सामान होता है उसकी खड़खड़ की आवाज़ आती रहती है, क्योंकि वो अपने खाने के लिए कुछ ऐसा सामान ढूंढते हैं जिससे उनका पेट भर जाए। तो आपको ये ज़रूर रख देना है और बिल्कुल भी एक्स्ट्रा सामान नहीं रखना है। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप अलग अलग जगहों पे ये दवाई रख दीजिए। अब देखिए जो हमने पत्ते के ऊपर ये लगाया है दवाई को, अब हम इसको रखेंगे सिलेंडर के पास में, क्योंकि सिलेंडर के पास में हमें ऐसे कोने में इसको रखना है ताकि चूहे क्या है कि आते जाते रहते हैं तो इसको ज़रूर से खाएं। तो यहाँ मैंने गैस के पीछे इसको रख दिया है। आप चाहे तो स्टोर रूम में अगर आपके बहुत से सामान पड़ा है तो आप वहीं पर भी इसको रख सकते हो, अगर वहाँ पर चूहे आते जाते रहते हैं, या आप मेन गेट के पास में भी इसको रख सकते हो, जैसे कि रात के टाइम चूहे आते हैं तो ये खाकर तुरंत ही घर छोड़कर बाहर चले जाएंगे। अगर आपके घर में हैं तो वो भी इसको खाएंगे और सीधा बाहर जाएंगे। तो फ्रेंड्स इस होम रेमेडी से आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट मिलेगा। ज़रूर से आप ये ट्राई करिएगा और उसके बाद में ही आपको कमेंट करके ये भी मुझे बताना है कि आपको इस होम रेमेडी से कितना फ़ायदा मिला और जो आपकी परेशानी है वो मिटी या ना। तो ये फ्रेंड्स आपको ज़रूर से काम करेगी, ज़रूर आप ट्राई करिएगा। तो फ्रेंड्स अगली वीडियो आपको कौन से टॉपिक पे चाहिए ये भी मुझे कमेंट करिएगा और आपको ये वीडियो कैसी लगी ये भी मुझे ज़रूर से कमेंट करके बताइएगा। तो मिलते हैं ऐसे यूज़फुल वीडियो के साथ। Bye bye, take care, thank you for watching.